नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
22 नवंबर को रोजगार मेला, Ranchi हजारीबाग समेत इकहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र। Jharkhand की राजधानी Ranchi और हजारीबाग समेत देश भर के 45 स्थानों पर 22 नवंबर 2022 को रोजगार मेला का आयोजन हो रहा है। इस रोजगार मेला के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश भर के करीब इकहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। इस मौके पर पीएम मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से युवाओं को संबोधित भी करेंगे। इस आयोजन के लिए गृह मंत्रालय नोडल मंत्रालय है। बता दें, दूसरे रोजगार मेला में गुजरात और हिमाचल प्रदेश को छोड़कर Jharkhand समेत देश भर के 45 जगहों पर नियुक्ति पत्र सौंपे जाएंगे। इसमें Jharkhand की राजधानी Ranchi और हजारीबाग में रोजगार मेला का आयोजन हो रहा है। इस रोजगार मेले में पीएम मोदी इकहत्तर हजार युवाओं को ऑनलाइन नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस आज, मौसम रहेगा साफ। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस 22 नवंबर को मंगलवार को है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में मुख्य रूप से आसमान साफ और शुष्क रहेगा। मौसम का यही हाल अगले 27 नवंबर तक रहने का अनुमान है। Ranchi के आसपास अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 13 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 22 नवंबर से 27 नवंबर तक सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में मुख्य रूप से आसमान साफ और शुष्क रहेगा। इस दौरान मौसम विभाग की ओर से कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है। Jharkhand में आरक्षित कोटे से सतहत्तर प्रतिशत नियुक्ति होगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने 14 सितंबर 2022 को मंत्रिपरिषद की बैठक में स्वीकृत कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के Jharkhand पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण विधेयक में सन्निहित प्रस्ताव में संशोधन को स्वीकृति दे दी है। 2001 के मूल अधिनियम की धारा चार एक एवं चार दो के प्रावधान विलोपित कर दिए गए हैं। ज्ञात हो कि Jharkhand में पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण से जुड़े 2001 के मूल अधिनियम की धारा चार एक एवं चार दो के प्रावधानों को विलोपित करते हुए उसे निम्न रूप से प्रतिस्थापित किया गया है। चार एक के अंतर्गत किसी स्थापना में सेवाओं और पदों की सभी नियुक्तियां जो सीधी भर्ती के द्वारा भरी जानी हो, निम्नलिखित रूप से विनियमित की जाएगी। खुली गुणागुण कोटि से तेईस प्रतिशत और आरक्षित कोटि से सतहत्तर प्रतिशत नियुक्तियां होगी। वहीं आरक्षित कोटि की सतहत्तर प्रतिशत में से आरक्षित उम्मीदवारों को विभिन्न कोटियों की रिक्तियां निम्न तरीके से भरी जाएगी। पाँच साल में तैयार होंगे एक लाख साइबर रक्षक। साइबर सुरक्षा पर राष्ट्रीय संगोष्ठी Jharkhand प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय नामकुम में सोमवार को हुई। उद्घाटन उच्च और तकनीकी शिक्षा विभाग के सचिव राहुल पुरवार ने किया। इसमें Jharkhand को साइबर डिफेंस कॉरिडोर के रूप में विकसित करने पर चर्चा हुई। साइबर रक्षा प्रशिक्षण और शिक्षा के लिए समर्पित पहला ऑनलाइन विश्वविद्यालय साइबर विद्यापीठ की शुरुआत कर अगले पाँच साल में साइबर रक्षा इंजीनियरिंग कौशल में विशेषता से लैस एक लाख साइबर रक्षक बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
विधानसभा स्थापना दिवस पर तीन दिवसीय समारोह आज से। Jharkhand विधानसभा का बाईसवां स्थापना दिवस के मंगलवार से शुरू हो गया है। तीन दिवसीय स्थापना दिवस समारोह का उद्घाटन के राज्यपाल रमेश बैस आमंत्रित हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि रहेंगे। वहीं समारोह में बगोदर से भाकपा माले विधायक विनोद कुमार सिंह भगवान बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान से सम्मानित किए जाएंगे। पहले दिन समारोह के अतिरिक्त देश की सीमा और नक्सल अभियान में शहीद और वीरता पदक प्राप्त Jharkhand राज्य के बहादुर पुलिसकर्मियों एवं सैनिकों को सम्मानित किया जाएगा। वहीं अगले दिन शाम के वक्त Jharkhand के लोक संगीत कार्यक्रम में पद्मश्री मधु मंसूरी हंसमुख और पद्मश्री मुकुंद नायक और डॉक्टर कुमार विश्वास एवं उनके सहयोगियों द्वारा काव्य कलश का भी आयोजन होगा। होमगार्ड बहाली में आठ सौ छिहत्तर अभ्यर्थी शारीरिक परीक्षा में हुए शामिल। खूंटी जिले में चल रहे होमगार्ड की बहाली के लिए प्रतिदिन प्रखंडवार अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा स्थानीय बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में आयोजित की जा रही है। इस क्रम में तीसरे दिन हुए तोरपा प्रखंड के अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा के परिणाम घोषित कर दिए गए। तोरपा प्रखंड से कुल ग्यारह सौ चौवन अभ्यर्थियों ने आवेदन भरा था। इसमें चार सौ महिला और सात सौ चौवन पुरुष अभ्यर्थी थे। इनमें पाँच सौ चौवन पुरुष समेत तीन सौ बाईस महिलाएं, कुल आठ सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों ने दक्षता परीक्षा में भाग लिया। इनमें कुल चार सौ अड़तीस अभ्यर्थियों का चयन मेडिकल टेस्ट और पुलिस वेरिफिकेशन के लिए किया गया है। सरकारी स्कूलों के शिक्षक अब नहीं बनेंगे बीएलओ। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के कोई शिक्षक बीएलओ नहीं बनेंगे। पाँच जनवरी 2023 के बाद से उन्हें बीएलओ के काम से मुक्त कर दिया जाएगा। शिक्षक केवल स्कूलों में बच्चों को पढ़ाएंगे और सिर्फ चुनावों के दौरान मतदान मतगणना प्रक्रिया में शामिल होंगे। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश के बाद राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने इसका निर्णय लिया है। सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को इसके निर्देश जारी कर दिए गए हैं। राज्य के प्रारंभिक से लेकर हाई स्कूल तक के सहायक शिक्षक और सहायक अध्यापक को बीएलओ बनाया जाता है। ये साल भर में कई चरणों में वोटर लिस्ट में नया नाम जोड़ने, जिनका निधन हो चुका है या दूसरे जगह पर कार्ड बनवा लिए हैं उनका नाम काटने, रंगीन फोटो देने, पता सुधारने, वोटर कार्ड से आधार को लिंक करने का काम कर रहे हैं। मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए मॉडल सेट 15 जनवरी तक। Jharkhand में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 मार्च में होगी। इसके लिए मॉडल सेट प्रश्न पत्र तैयार करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। संभावना जताई जा रही है कि प्रश्न पत्र 15 जनवरी तक जारी कर दिया जाएगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के परीक्षार्थियों का परीक्षा फॉर्म 30 नवंबर तक जमा होगा। वहीं विलंब शुल्क के साथ 10 दिसंबर तक फॉर्म जमा हो सकेगा। बता दें, Jharkhand में 2023 में जैक मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शुरू है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के परीक्षार्थियों का परीक्षा फॉर्म 30 नवंबर तक जमा होगा।
पुलिस मुठभेड़ में मारे गए तीन नक्सली। उग्रवादी संगठन Jharkhand जनमुक्ति परिषद के तीन उग्रवादियों को पुलिस ने मुठभेड़ में ढेर कर दिया है। उग्रवादियों के विरुद्ध मिली बड़ी सफलता से पुलिस महकमे में हर्ष है। ग्रामीण इलाकों में भी उग्रवादी भय का माहौल दूर हुआ है। जानकारी के अनुसार लातेहार सदर थाना क्षेत्र की बेंदी पंचायत अंतर्गत सुखलकट्टा जंगल में सोमवार को किसी आपराधिक वारदात को अंजाम देने के लिए जेजेएमपी उग्रवादियों के जमा होने की एसपी अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली। इसके बाद SDPO Santosh Kumar Mishra, circle inspector Bablu Kumar व पूर्णी धर्मेंद्र महतो के नेतृत्व में पुलिस टीम एहतियातन बरतते हुए जंगल की तरफ गई। Hemant सरकार ने तोड़ा भ्रष्टाचार का रिकॉर्ड, बीजेपी। Jharkhand प्रदेश भाजपा ने सोमवार से हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ आंदोलन के दूसरे चरण की शुरुआत की है। इस क्रम में राजधानी Ranchi में भाजपा कार्यकर्ताओं ने उपायुक्त कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन किया। आंदोलन के पहले चरण में भाजपा ने सभी प्रखंड मुख्यालयों पर प्रदर्शन किया था। जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन का कार्यक्रम 25 नवंबर 2022 तक चलेगा। इसमें अलग अलग जिलों में पार्टी के वरीय नेता कार्यक्रम का नेतृत्व करेंगे। बता दें, Ranchi में उपायुक्त कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कार्यकर्ताओं में जोश भरा। उन्होंने कहा है कि Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने भ्रष्टाचार के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए हैं। भाजपा सरकार को उखाड़ फेंकेगी। Jharkhand की जनता इस सरकार से त्राहिमाम कर रही है। राज्यसभा चुनाव हार्स ट्रेडिंग केस। राज्यसभा चुनाव 2016 में हार्स ट्रेडिंग मामले में Ranchi के जगन्नाथपुर थाने में वर्ष 2018 में दर्ज प्राथमिकी के अनुसंधानकर्ता डीएसपी हटिया के अनुसंधान पर तत्कालीन एसपी सिटी अंशुमान कुमार ने सवाल उठाया है। उन्होंने अपने पर्यवेक्षण टिप्पणी में लिखा है कि निर्देशित बिंदुओं को नज़रअंदाज कर अनुसंधान करना कहीं न कहीं जांच को बंद करने का प्रयास है। उन्होंने 17 नवंबर 2022 को अपनी पर्यवेक्षण टिप्पणी में लिखा है कि अनुसंधानकर्ता डीएसपी राजा कुमार मित्रा ने विधि विज्ञान प्रयोगशाला गांधीनगर से प्राप्त जांच रिपोर्ट के दो बिंदुओं का जिक्र भी नहीं किया और न ही बरामद ऑडियो का ट्रांसक्रिप्ट बनाया है। Jharkhand बीएड प्रवेश परीक्षा परिणाम में त्रुटि। Jharkhand के बीएड संस्थानों में नामांकन के लिए आयोजित बीएड प्रवेश परीक्षा के पिछले दिनों जारी परिणाम में त्रुटि सामने आई है। त्रुटि सामने आने के बाद Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा ने सोमवार को इस परीक्षा का संशोधित परिणाम जारी किया। पार्षद के अनुसार आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के परिणाम में त्रुटि पाए जाने के कारण संशोधित परिणाम जारी किया गया है। इधर पार्षद ने राज्य के मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस में नामांकन के लिए दूसरी काउंसलिंग तथा पीजी मेडिकल में नामांकन के लिए मॉप आउट राउंड की काउंसलिंग का कार्यक्रम जारी कर दिया है।
जेएसएससी प्रयोगशाला सहायक नियुक्ति परीक्षा में सत्ताईस सौ सड़सठ आवेदन रद्द। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने प्रयोगशाला सहायक नियुक्ति परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थियों में सत्ताईस सौ सड़सठ अभ्यर्थियों के आवेदन रद्द कर दिए हैं। साथ ही इस परीक्षा की तिथि की घोषणा कर दी है। यह परीक्षा सात से दस दिसंबर तक सीबीटी मोड में आयोजित की जाएगी। आयोग द्वारा प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन 29 अगस्त से 13 अक्टूबर तक प्राप्त किए गए थे। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर सिर्फ बसों की जांच। सुप्रीम कोर्ट ने सड़कों पर हो रही दुर्घटनाओं को रोकने के लिए एक दर्जन से अधिक बिंदुओं पर अपने सुझाव दिए हैं, लेकिन इनमें से अधिकांश सुझावों की अनदेखी नियमित तौर पर हो रही है। कोर्ट ने बच्चों की सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए स्कूल बसों में जिस प्रकार की सुविधाएं सुनिश्चित करने का निर्देश दिया था, उनकी अभी अनदेखी हो रही है। बसों में आपको जहां तहां ठूस कर बिठाए गए बच्चे दिख जाएंगे, लेकिन इससे बड़ी परेशानी तो वैन और ऑटो से आने वाले बच्चों को झेलनी पड़ रही है। इन्हें देखने वाला भी कोई नहीं है। बता दें, पुराने जर्जर वाहनों पर बच्चों को ओवरलोड करके स्कूल तक लाते हैं। गुमला में पुलिस पर हमला, 40 लोगों के खिलाफ एफआईआर। गुमला जिले के सिसई ब्लॉक में एक विशेष समुदाय के लोगों द्वारा पुलिस पर हमला कर पुलिस हिरासत में पशु तस्करी के आरोपी को छुड़ा ले जाने का मामला प्रकाश में आया है। इस मामले में एएसआई कमलेश प्रसाद के आवेदन पर सिसई बस्ती निवासी एनुल अंसारी, एनुल की पत्नी रजिया खातून, बेटा महफूज अंसारी समेत 30 से 40 अज्ञात लोगों के खिलाफ पुलिस पर हमला करने, सरकारी कार्य में बाधा डालने सहित कई धाराओं पर केस दर्ज किया गया है। वहीं पुलिस ने दबिश देकर मुख्य आरोपी सिसई बस्ती निवासी एलून अंसारी 45 वर्षीय को गिरफ्तार कर सोमवार को जेल भेज दिया। पुलिस अन्य आरोपियों की तलाश कर रही है। गढ़वा के राशन दुकान में प्लास्टिक का चावल मिलने का दावा। गढ़वा जिले के रमकंडा प्रखंड मुख्यालय के जन वितरण प्रणाली दुकानदार सुषमा गुप्ता के यहां से लाभुक को वितरित किए गए चावल में प्लास्टिक का चावल होने का दावा किया गया। राशन लेने वाले लाभुक प्रदीप साव और गोविंद साव ने चावल की बारीकी से जांच की तो उन्हें प्लास्टिक का चावल होने की बात सामने आई। वहीं प्रभारी प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी सह बीडीओ पुष्कर सिंह मुंडा ने राशन दुकान के चावल में प्लास्टिक के चावल मिलने की बात को गलत बताया। उन्होंने कहा है कि यह पॉलिश युक्त चावल है। Ranchi मेयर आरक्षण पर फंसे सभी दल। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग की डुगडुगी बजने से पहले ही Ranchi महापौर सीट आरक्षण को लेकर राजनीति तेज हो गई है। इसके एससी के लिए आरक्षण को लेकर सभी दल दूसरे पर ठिकरा फोड़ रहे हैं। कोई इसे भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में लिए गए फैसले का परिणाम बता रहा है तो कोई मिल बैठकर समस्या का समाधान निकालने की बात कर रहा है। धन्यवाद।